हेलो गाइस, स्वागत है आपका Accidental Doctor नामक यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपको जिस कॉलेज के बारे में बताने वाली हूँ वो है Gouri devi medical college, जो कि वेस्ट बंगाल का एक प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है। हरियाणा के सारे प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के बारे में हमने वीडियो बना के हमारे चैनल पे अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने वो नहीं देखा है आप वो जाके तुरंत देख सकते हो। बात करें Gouri devi medical college की, तो इस वीडियो में हम जानेंगे कॉलेज की establishment year, cut off, tuition fees, location और बहुत कुछ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप एक काम कीजिए, हमें हमारे इंस्टाग्राम हैंडल पे फॉलो कर लीजिए। वहाँ पे हम फ्री में आपके सारे डाउट्स क्लियर कर देंगे। आपको कोई भी क्वेरी होगी तो आप हमें वहाँ पे मैसेज कर सकते हो, हम जल्द से जल्द आपका रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। बात करें कॉलेज की लोकेशन की, तो कॉलेज वेस्ट बंगाल के दुर्गापुर में लोकेटेड है। बात करें कॉलेज के इस्टेब्लिशमेंट ईयर की, तो कॉलेज ज़्यादा पुराना नहीं है, अभी रिसेंटली 2016 में ये इस्टेब्लिश हुआ है। बात करें कॉलेज के tuition fees की, तो क्योंकि हम एक वेस्ट बंगाल के मेडिकल कॉलेज के बारे में बात कर रहे हैं, यहाँ दो टाइप की tuition fees होती है, एक स्टेट कोटा के बच्चों के लिए और एक मैनेजमेंट कोटा के बच्चों के लिए। स्टेट कोटा की tuition fees कम होती है, इसलिए कट ऑफ हाई जाता है, 550 प्लस ही रहता है। मैनेजमेंट कोटा की फीस ज़्यादा होती है, इसलिए कट ऑफ कम जाता है, जस्ट क्वालिफाइंग मार्क्स पे आपको यहाँ एडमिशन मिल सकता है। तो बात करें मैनेजमेंट कोटा के tuition fees की, तो वो है 21,50,000। अब क्योंकि हम एक वेस्ट बंगाल के प्राइवेट कॉलेज के बारे में बात कर रहे हैं, आपको एक और चीज़ बहुत ध्यान रखनी पड़ेगी, यहाँ कंपलसरी बैंक गारंटी है। जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, कॉलेज दुर्गापुर में लोकेटेड है, तो इसलिए ये college GIMSH Durgapur के नाम से भी जाना जाता है। ये कॉलेज NMC द्वारा अप्रूव्ड है। बात करेंगे कॉलेज के कट ऑफ की, तो कॉलेज का फर्स्ट राउंड का कट ऑफ गया था 138, ये मैनेजमेंट कोटा का कट ऑफ है, और सेकेंड राउंड में कम होके चला गया था 122। हम भी बहुत दिनों बाद लौट आए हैं क्योंकि हमारे एग्जाम्स चल रहे थे, बट इस बार हम नए जोश के साथ लौटे हैं। हम एक एक करके इंडिया के सारे प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस और डिम्ड के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन चैनल पे अपलोड करेंगे। तो आपको जो कॉलेज के बारे में जानना है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, हम जल्द से जल्द उस कॉलेज के बारे में वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। बात करें कॉलेज के लैब फैसिलिटीज़ की, तो सारे लैब्स अच्छे से प्रेजेंट हैं। लैब्स के अंदर सारे इंस्ट्रूमेंट्स भी प्रेजेंट हैं ताकि आप अच्छे से अपना प्रैक्टिकल कर सको। बात करें कॉलेज के हॉस्टल फैसिलिटीज़ की, तो एक रूम में दो लोग रहते हैं। एसी, नॉन एसी दोनों रूम्स की सुविधाएं उपलब्ध हैं। रूम्स काफ़ी बड़े और अच्छे हैं। बात करें total number of UG seats की, तो 150 है। और अगर आपको हमारे थ्रू किसी कॉलेज में सीट चाहिए तो आप हमसे counselling करा सकते हो। नीचे दिए हुए वेबसाइट पे आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। इस वेबसाइट की लिंक हमने हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल रखी है। हमसे counselling करा के आपको एक बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा, क्योंकि हमारी पूरी मेडिकोज की एक टीम है, तो आप उन्हीं से counselling करा रहे होगे जो ऑलरेडी अपना एमबीबीएस परस्यू कर रहे हैं, जो आपको आपके बेस्ट स्कोर पे कौन सा बेस्ट कॉलेज मिल सकता है वो आराम से सजेस्ट कर देंगे।
बात करें कॉलेज के कैंपस साइज़ की तो कैंपस काफ़ी बड़ा है 77 एकर्स में डिस्ट्रीब्यूटेड है। कैंपस के अंदर जिम, लॉन्ड्री, लाइब्रेरी सभी चीज़ों की सुविधाएं उपलब्ध है। बात करें लॉन्ड्री चार्जेस की तो एक कपड़े का वो लोग बारह रुपये चार्ज करते हैं। बात करें स्टाइपेंड की जो आपको इंटर्नशिप के वक्त मिलती है तो एक महीने का सोलह हज़ार रुपये मिलता है। बात करें यूनिवर्सिटी जिससे ये अफिलिएटेड है तो ये college West Bengal University of Health Sciences से अफिलिएटेड है। अगर आपको इसके अलावा कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारा internal details of college plan A purchase कर सकते हो, जो आपको वेबसाइट पर मिल जाएगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप google forms फिल कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको अगेन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इंस्टाग्राम पे हमें मैसेज कर सकते हो, हम जल्द से जल्द आपकी क्वेरी सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you.